हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल द हिंदू में प्रकाशित लेख एक्सेसिंग जस्टिस ऑनलाइन और द इंडियन एक्सप्रेस में छपे लेख making access to justice a virtual reality के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह जीएस पेपर सेकंड के शासन खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं। ई कोर्ट आवश्यकता और चुनौतियाँ। कोरोना वायरस से पैदा हुई वैश्विक महामारी ने दुनिया भर में कामकाज की संस्कृति को बदला है। काम के तौर तरीकों के बदल जाने से जहाँ कई तरह की नई अवधारणाएँ पैदा हुई हैं, वहीं कई धारणाएँ टूटी भी हैं। अमूमन कंपनियाँ वर्क फ्रॉम होम के जरिए अपने कर्मचारियों से काम ले रही हैं। दुनिया भर में कई कंपनियों ने तो घर से काम करने की संस्कृति को सामान्य दिनों में भी जारी रखने की बात कही है। ऐसे में भारत में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स ने भी अपने कामकाज के तरीके को बदलकर खुद को Electronic Courts में तब्दील कर दिया है। यानी आपको कोर्ट जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि कोर्ट खुद चलकर आप तक आएगा। अब देश के किसी भी कोने में घर बैठे ही आपको न्याय मिल सकता है। हालाँकि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पहले भी कोर्ट की कार्यवाही होती रही है, पर ऐसे मामले अपवाद स्वरूप ही होते रहे हैं। ऐसे में सवाल है कि ई कोर्ट व्यवस्था की क्या प्रासंगिकता है और भविष्य में इसका क्या स्कोप है। जहां एक ओर पारदर्शी और त्वरित न्याय के लिए इसकी ज़रूरत बताई जा रही है, वहीं दूसरी ओर इसकी व्यवहारिकता पर भी सवाल उठाया जा रहा है। सवाल है कि बुनियादी अवसंरचना, जन जागरूकता और साक्षरता के अभाव के बीच इस अवधारणा को कैसे सफल बनाया जा सकेगा। देश की विशाल आबादी, भ्रष्टाचार और साइबर सुरक्षा के खतरों ने इस व्यवस्था के सफल संचालन पर संशय पैदा जरूर किया है, लेकिन सस्ती, पेपरलेस और जवाबदेह व्यवस्था के निर्माण की उम्मीद ने उत्साह भी बढ़ाया है। ई कोर्ट की संकल्पना ने पर्यावरण में प्रदूषण के कम होने की भी उम्मीद जगाई है। इसमें भी कोई दो राय नहीं कि सस्ता और त्वरित न्याय के मिलने से अर्थव्यवस्था को भी मजबूती मिलेगी, लेकिन इन तमाम फायदे के बीच इस राह में चुनौतियां भी कम नहीं हैं। आइए इन्हीं सब सवालों के जवाब और पहलुओं पर विचार करते हैं। आइए सबसे पहले जानते हैं कि ई कोर्ट की ज़रूरत क्यों है। कोविड नाइन्टीन महामारी का प्रकोप भारत की स्वास्थ्य प्रणाली के अलावा दूसरे कई सार्वजनिक कार्यों के लिए भी एक चुनौती बना हुआ है। इसी क्रम में भारत की न्याय व्यवस्था पर भी असर पड़ा है। भारतीय न्यायपालिका पर इस बात का भारी दबाव था कि वह अति महत्वपूर्ण मामलों पर सुनवाई के लिए कोई नवाचार करे। मौजूदा हालातों को देखते हुए इनमें सार्वजनिक स्वास्थ्य चिंताओं को संतुलित करना एक बेहद अहम विषय था। लिहाजा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनवाई की व्यवस्था की गई।
सुप्रीम कोर्ट की तरह कई हाई कोर्ट्स भी आवश्यक मामलों की सुनवाई कर रहे हैं। उदाहरण के लिए पटना हाई कोर्ट और गुवाहाटी हाई कोर्ट दोनों ने अंतरिम मामलों को सूचीबद्ध करने के बारे में अधिसूचना जारी की है। हालाँकि इसमें एक बात पर जोर दिया गया है कि केवल अति आवश्यक मामलों पर ही सुनवाई की जाए। गुजरात में कोरोना वायरस संक्रमण के बढ़ते मामलों पर गुजरात हाई कोर्ट की सक्रियता भी खासा चर्चा में है। सरकार द्वारा लॉकडाउन का ऐलान किए जाने के बाद न्यायपालिका ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आवश्यक मामलों की सुनवाई जारी रखने के लिए खुद को तैयार किया। तत्काल ई फाइलिंग प्रोटोकॉल तेजी से तैयार और कार्यान्वित किए गए। नई इलेक्ट्रॉनिक फाइलिंग प्रणाली के तहत देश के किसी भी हिस्से से और किसी भी समय मामला दर्ज किया जा सकता है। कोर्ट की फीस का भुगतान और याचिकाओं की त्रुटियों को ऑनलाइन इंगित तथा ठीक भी किया जा सकता है। मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबड़े ने भी कहा कि भविष्य में भौतिक और आभासी दोनों ही कोर्ट्स में काम लिया जाएगा। चूँकि भारतीय न्यायपालिका देश में लंबित मामलों में हो रही वृद्धि की समस्या से जूझ रही है तथा जजों की कमी से नागरिकों को भी समय पर न्याय नहीं मिल पाता है, इसलिए भी ई कोर्ट की ज़रूरत महसूस की जा रही है। मौजूदा वक्त में न्यायालय की प्रक्रिया आम आदमी के लिए काफ़ी महँगी साबित हो रही है। सुनवाई के लिए बार बार कोर्ट में उपस्थित होने से लोगों की आजीविका भी प्रभावित होती है। लिहाजा अदालती मामले अब आर्थिक दृष्टि से वहनीय नहीं रह गए हैं। इसलिए भी काफ़ी अरसे से ई कोर्ट की मांग उठाई जाती रही है और इस दिशा में कुछ अहम प्रयास भी किए गए हैं। ई कोर्ट परियोजना की अवधारणा भारत के सर्वोच्च न्यायालय की ई कमेटी द्वारा तैयार की गई national policy and action plan for implementation of information and communication technology in the Indian judiciary 2005 पर आधारित है। ई कमेटी का गठन 2004 में भारत के मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता में किया गया था। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने पहली बार फरवरी 2007 में ई कोर्ट परियोजना को मंजूरी दी थी। इसके अलावा सरकार ने e court integrated mission mode project भी शुरू किया है, जिसे तकनीक की मदद से न्याय तक पहुँचने के उद्देश्य से शुरू किया गया था। केंद्रीय कानून मंत्रालय के अनुसार चौदह अदालतों को e court mission mode project के तहत तैयार किया जा रहा है। इन सभी में computer hardware, local area network और स्टैंडर्ड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की सुविधा होगी। आपको बता दें कि भारत का पहला ई कोर्ट 17 जुलाई 2016 को उच्च न्यायालय न्यायाधिकरण के तहत हैदराबाद में शुरू किया गया था। भारतीय संविधान में कोर्ट की स्थापना के संदर्भ में स्पष्ट प्रावधान किया गया है।
तो आइए कोर्ट की स्थापना के बारे में संवैधानिक प्रावधान को जानते हैं। भारतीय संविधान में देश की न्यायपालिका की विस्तृत चर्चा की गई है। अनुच्छेद 124 में सुप्रीम कोर्ट और अनुच्छेद 216 में हाई Courts की स्थापना की चर्चा है। जहाँ तक ई कोर्ट की स्थापना की चर्चा की बात है तो इसका कहीं भी जिक्र नहीं है। जिस तरह से देश के कोने-कोने में बैठकर लोग अब ई कोर्ट के जरिए सुप्रीम कोर्ट की कार्यवाही में भाग ले सकेंगे, उससे यह माना जा रहा है कि यह व्यवस्था दिल्ली से बाहर सुप्रीम कोर्ट की पीठ की स्थापना जैसी हो जाएगी। दरअसल भारत के संविधान के अनुच्छेद 130 में कहा गया है कि भारत के राष्ट्रपति की सहमति से सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश विभिन्न स्थानों पर सर्वोच्च न्यायालय की पीठ स्थापित कर सकते हैं। लेकिन इतने सालों में हमारे पास दिल्ली से बाहर सुप्रीम कोर्ट की बेंच नहीं हो सकी। शायद अब इस प्रावधान के उपयोग का समय आ गया है। वहीं संविधान के अनुच्छेद 145(4 में कहा गया है कि उच्चतम न्यायालय सभी आदेशों को खुली अदालत में ही सुनाएगा। हालांकि सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ तिरपन बी और आपराधिक प्रक्रिया संहिता की धारा 327 में कहा गया है कि सुनवाई आमतौर पर जनता के लिए सुलभ होनी चाहिए, इसलिए कार्यवाही को सुलभ बनाने के लिए ई कोर्ट की स्थापना को उचित माना जा रहा है। भारत के अलावा दुनिया भर में e-Courts के लिए कवायदें की जा रही हैं। ऐसे में सवाल है कि दुनिया में अदालतें कैसे काम कर रही हैं। गौरतलब है कि पूरी दुनिया कोरोना महामारी के दुष्चक्र में फंसी हुई है। ऐसे में लगभग सभी देशों में सामाजिक और शारीरिक दूरी का खास तौर से ख्याल रखा जा रहा है। इसलिए भी कई देश ई कोर्ट की अवधारणा को अपना रहे हैं। ब्राजील, ब्रिटेन, चीन, सिंगापुर, बांग्लादेश, नाइजीरिया, पेरू, हंगरी जैसे तमाम देशों में मामलों की सुनवाई ऑनलाइन हो रही है। दक्षिण अफ्रीका के सुप्रीम कोर्ट ने मई में कोर्ट रूम में सुनवाई नहीं करने का फैसला किया था। दक्षिण अफ्रीका और युगांडा न्यायपालिका जूम ऐप का उपयोग कर रही हैं, जबकि न्यूजीलैंड इलेक्ट्रॉनिक सुनवाई के लिए माइक्रोसॉफ्ट टीम की मदद ले रहा है। ऐसे ही कनाडा के नोवा स्कोटिया की एक अदालत ने सुझाव दिया है कि टेली वारंट और पीडीएफ को भी स्वीकार्य माना जाए। वहीं अमेरिका सुप्रीम कोर्ट टेलीफोन के जरिए मौखिक दलीलें सुन रहा है। नॉर्वे की अदालत में मौखिक के बजाय लिखित रूप से काम किया जा रहा है। इन सब के बीच सवाल है कि ई कोर्ट के क्या फ़ायदे हैं। ई कोर्ट पर जोर देना भले ही वक्त की मांग हो, लेकिन यह अवधारणा कोई नई नहीं है। क्योंकि न्यायिक सुधार का मुद्दा पुराना है, इसलिए ई कोर्ट और फास्ट ट्रैक कोर्ट की अवधारणा भी पुरानी है। क्षमता का निर्माण, भौतिक अवसंरचना पर कम तनाव, अदालतों में कम भीड़, समय का अधिक सदुपयोग, सड़क पर कारों के जमावड़े में कमी और कार्य जीवन संतुलन में सुधार, तमाम ऐसे पहलू हैं जो हमें e-Courts की ज़रूरत महसूस कराते हैं।
ई कोर्ट के माध्यम से अदालत में उपस्थित हुए बिना ही सूचना एवं प्रचार प्रौद्योगिकी के उपयोग से मुकदमे को ऑनलाइन ही निपटा लिया जाता है। यानी इस कवायद का मकसद न्याय प्रणाली को सस्ती और लागत प्रभावी बनाने के लिए अदालतों को सक्षम बनाना है। जाहिर है यह अदालती प्रक्रियाओं में सुधार और नागरिक केंद्रित सेवाओं का प्रतिपादन दोनों के लिए फायदेमंद होगा। ई कोर्ट का उद्देश्य कानूनी प्रक्रियाओं को आसान और उपयोगकर्ता के अधिक अनुकूल बनाना है। एक ई कोर्ट में सभी काम को डिजिटल रूप से पूरा किया जाता है, जिसमें साझा की गई और उत्पन्न की गई जानकारी को एक डेटाबेस के रूप में संग्रहित कर लिया जाता है। फिर इसे एक विशेष सॉफ्टवेयर के साथ सिंक किया जाता है। इस सॉफ्टवेयर का पक्षकारों, न्यायाधीशों और अधिवक्ताओं द्वारा उपयोग किया जाना आसान है। ई कोर्ट का प्राथमिक उद्देश्य न्याय व्यवस्था को सस्ती, पारदर्शी, त्वरित और अधिक जवाबदेह बनाना है ताकि कागज़ का दायरा सीमित हो सके। कागज़ के कम उत्पादन से पेड़ों पर दबाव कम होगा और ऐसे में यह पर्यावरण की सेहत के लिए बेहतर होगा। फिर लोग कोर्ट आने से बचेंगे तो मोटर वाहनों का इस्तेमाल भी कम होगा। इससे भी वायु प्रदूषण में कमी आएगी। वहीं अगर इंसाफ मिलना सस्ता हो और समय की बचत हो तो इससे हमारी अर्थव्यवस्था भी सुधरेगी। महीनों, सालों, दशकों तक अदालतों के चक्कर काटने से जीवन का अहम वक्त बर्बाद हो जाता है। अगर इसे बचाया जा सके तो इस समस्या को देश की उन्नति में लगाकर अर्थव्यवस्था सुधारी जा सकती है। भारत में इलेक्ट्रॉनिक न्यायालयों की स्थापना का प्रमुख उद्देश्य एक ऐसा न्यायतंत्र विकसित करना है जो पारदर्शी, कुशल और सस्ता तो हो ही, साथ ही गवाहों के हितों की रक्षा करने वाला, लंबित मामलों के बैकलॉग को कम करने वाला और सबसे महत्वपूर्ण रूप से अवैधानिक गतिविधियों की संख्या को कम करने वाला हो। नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड के मुताबिक देश भर की अदालतों में तीन करोड़ इक्कीस लाख से ज़्यादा मामले लंबित हैं। इनमें दो करोड़ इकतीस लाख से ज़्यादा आपराधिक मामले हैं, जबकि लगभग नब्बे लाख मामले सिविल यानी दीवानी हैं। इन सभी मामलों में 22 लाख मामले ऐसे हैं जो 10 से 20 सालों से लंबित पड़े हैं। चार लाख मामले 20 से 30 सालों से और इक्यासी हज़ार मामले 30 सालों से भी ज़्यादा समय से लंबित पड़े हैं। एक अध्ययन के मुताबिक अंडर ट्रायल केसेस के मामले में भारत दुनिया का दसवां बड़ा देश है। हालाँकि ई कोर्ट की स्थापना की वकालत देश भर में शुरू हो गई है और इसके फायदों से लोग खासा प्रभावित भी हैं, लेकिन ई कोर्ट का संचालन भी चुनौतियों से परे नहीं है। ऐसे में सवाल है कि ई कोर्ट के समक्ष क्या क्या चुनौतियाँ हैं। इसमें कोई दो राय नहीं कि ई कोर्ट त्वरित न्याय सुनिश्चित करने की दिशा में एक सकारात्मक कदम है। यह जनता की इंसाफ तक आसान और बेहतर पहुँच सुनिश्चित करता है और देश में बड़ी संख्या में लंबित मामलों का समाधान भी उपलब्ध कराता है। लेकिन ई कोर्ट की व्यवस्था कई चुनौतियों को जन्म भी देती है। इन चुनौतियों में समन्वय की कमी, विभिन्न विभागों के बीच संचार, बड़ी संख्या में कर्मचारियों को प्रशिक्षित करना, अदालतों में तकनीकी जनशक्ति की कमी और पक्षकारों एवं अधिवक्ताओं के बीच जागरूकता की कमी शामिल है। इससे इतर ई कोर्ट्स खर्चीले भी साबित होंगे, क्योंकि अत्याधुनिक ई कोर्ट स्थापित करने के लिए नए युग की प्रौद्योगिकी की तैनाती की ज़रूरत होगी। लिहाजा दीर्घावधि में ई कोर्ट को धन की कमी का सामना करना पड़ सकता है। वहीं दूसरी ओर प्रौद्योगिकी के विषय पर एक बड़ी चिंता साइबर सुरक्षा खतरे की होगी। हालाँकि सरकार ने इस समस्या के समाधान के लिए सुधारात्मक कदम उठाए हैं और साइबर सुरक्षा रणनीति तैयार की है, लेकिन यह दिशा निर्देशों तक ही सीमित है। इसका व्यवहारिक और वास्तविक कार्यान्वयन अभी भी मुमकिन नहीं हो सका है। सैकड़ों गांवों में बिजली होने का दावा अभी भी कागजों तक ही सीमित है। ग्रामीण क्षेत्रों में इंटरनेट की धीमी गति कोई छुपी बात नहीं है। इसलिए अपर्याप्त बुनियादी ढांचा और अधिकांश तालुका या गांवों में बिजली और इंटरनेट कनेक्टिविटी की अनुपलब्धता से संबंधित चुनौतियाँ भी इस सफलता की राह में बड़ी बाधा है। फिर सवाल है कि आगे की राह क्या हो। जिन चुनौतियों का हमने जिक्र किया है, उन्हें दूर करने के लिए सरकार को सबसे पहले ई कोर्ट की स्थापना को प्रोत्साहित करने के लिए नीति बनाने की ज़रूरत है। एक स्पष्ट और पूर्व निर्धारित रूपरेखा तैयार करना महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि यह भारत की ई कोर्ट योजना के लिए एक ठोस रोडमैप तैयार करने में मददगार साबित होगा। ई कोर्ट संबंधित चुनौतियों का समाधान करने के लिए दूसरा उपाय बुनियादी ढांचे की मौजूदा स्थिति को बेहतर करना है। मौजूदा न्यायिक अवसंरचना ई कोर्ट परियोजना की स्थापना के अनुकूल नहीं है। ऐसे में ई कोर्ट परियोजना को सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक बुनियादी ढांचे को पहचानने और उसे विकसित करने की ज़रूरत है। हालाँकि इंटरनेट कनेक्टिविटी को बेहतर करने के लिए सरकार ने हाल ही में नेशनल ब्रॉडबैंड मिशन लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य 2022 तक सभी गांवों को ब्रॉडबैंड से लैस करना है। मोबाइल टावर की संख्या 5.5 लाख से बढ़ाकर 10 लाख करने की योजना है। एक पहलू जिस पर ध्यान केंद्रित करने की ज़रूरत है, वह एक मजबूत सुरक्षा प्रणाली की तैनाती है, ताकि उपयुक्त पक्षों के लिए केस की जानकारी तक सुरक्षित पहुँच सुनिश्चित हो सके। ई कोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और सिस्टम की सुरक्षा सबसे अहम है। साथ ही ई कोर्ट सिस्टम को यूजर्स के लिए अनुकूल बनाने की ज़रूरत है, ताकि लोगों को इसकी सहजता के प्रति प्रोत्साहित किया जा सके। रोड शो और सेमिनारों के माध्यम से लोगों को इस व्यवस्था के प्रति सहज बनाया जा सकता है। सरकार को सभी इलेक्ट्रॉनिक डेटा को मेंटेन रखने के लिए कर्मियों को प्रशिक्षित करना होगा। इसके अलावा इसमें ई फाइल मिनट प्रविष्टियाँ।
अधिसूचना, सेवा, समन, वारंट, जमानत आदेश, आदेश प्रतियां, ई फाइलिंग आदि का उचित रिकॉर्ड बनाए रखना शामिल है। साथ ही न्यायाधीशों को भी ई कोर्ट के ढांचे और प्रक्रिया से परिचित कराने के लिए प्रशिक्षण सत्र आयोजित करने की दरकार है। इससे ई कोर्ट के सफल संचालन के लिए बड़ी प्रेरणा मिल सकती है। वर्तमान सरकार पूरे भारत में ई कोर्ट स्थापित करने के लिए सक्रिय कदम उठा रही है। इन सरकारी प्रयासों का उद्देश्य पक्षकारों को त्वरित और लागत प्रभावी समाधान उपलब्ध कराना है। ई कोर्ट की मदद से भारत में न्यायिक प्रणाली चुनौतियों से पार पा सकती है और सेवा तंत्र को पारदर्शी और लागत प्रभावी बना सकती है। ई कोर्ट न्यायिक प्रणाली को भी लाभान्वित करेगा और संग्रहित जानकारियों को त्वरित मुहैया कराएगा। इससे जजों को पिछले मामले की कार्यवाही की जानकारी एक बटन के क्लिक पर मिल जाएगी। इससे विभिन्न अदालतों और विभिन्न विभागों के बीच डेटा का साझा करना भी आसान होगा, क्योंकि एकीकृत प्रणाली के तहत सब कुछ ऑनलाइन उपलब्ध होगा। कहने की ज़रूरत नहीं कि भारत में केसों को हल करने में जीवन का अहम समय खर्च होता है, जो भारतीय न्याय प्रणाली के किसी काले अध्याय से कम नहीं है। अगर ई कोर्ट परियोजना लागू की जाती है तो यह पक्षकारों के धन और समय को बचाने में मील का पत्थर साबित होगा। बात करते हैं आज के सवाल की। ई कोर्ट प्रणाली के समक्ष क्या-क्या चुनौतियां हैं? भविष्य में इसके बेहतर क्रियान्वयन के लिए सरकार को कौन से कदम उठाने की आवश्यकता है? विवेचना कीजिए।